हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल थिंक नई होप में हैपी दिवाली सबको धन तेर्स की बहुत बहुत शुब काम नाई तो आज हम बनाएंगे रंगोली के लिए कलर वैसे तो मार्केट में कलर मिलती हैं लेकिन वो बहुत ज़्यादा महंगे होती हैं और एक पैकेट में बिल्कु थोड़ा साथ हैं इसलिए हम घर पर ही बनाएंगे यह मैंने एक नमक का पैकेट लिया है इसको जितनी कौंटिटी में हमें कलर बनाना है उतने ही धली में डालें अब इसलिए मैं यह उजाला नील की कुश्पुंडे डालूंगी और इसको चम्मच की मदद से अच्छे से मसल लूंगी इसको जितनी ज़्यादा अच्छे तरह से मिक्स करेंगी रंग उतना ही अच्छा आएगा देखिए कुछ यह इस तरह का हो जाएगा अब भी यह कुछ थोड़ा सा गिला है मैं इसको कल धूप में सुका दूँगी जिससे की यह सुक जाएगा और बिर्कुल बजार से भी बढ़िया कलर बन जाएगा इसी तरह से मैंने और भी कलर बनाए है आप यह जो फूड कलर आते हैं इसमें रेड यैलो पिंक और ग्रेन काफी कलर आते हैं तो आप इसको बना सकते हैं मैंने यह तीन कलर के और बनाई है यह यैलो कलर का बनाए है आप देख सकते हैं कि बिल्कुल बजार जैसे बनी है आप भी जरूर ट्राइ कीजिए और मुझे बदाएगे कि आपका कलर कैसा बना है आप इस कीप में डाल कर चेक कर सकते हैं अगर आपको मोटा लगे तो थोड़ा सा मिक्सी में गुमा लें जिससे यह और ज्यादा सुफ्ट हो जाएगा पर बिल्कुल पीसे ना पस बिल्कुल हलका सा जिससे यह दरदरा सा हो जाए वैसे अगर ना पीसे तो भी यह चल जाता है पर केई वारकीप का सुराख छोटा होता है तो ये दिक्कत आती है